सो गाइस, आप सभी को पता होगा कि आज Suprem Court के अंदर arnab goswami की अंतरिम bail को लेकर सुनवाई थी, जो कि सुबह साढ़े दस बजे शुरू हो गई थी और ये सुनवाई करीब सवा चार बजे तक होते होते ख़त्म हुई है और फाइनली Suprem Court ने अपना फैसला सुना दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये फैसला हुआ है arnab goswami के हक में। arnab goswami को अंतरिम bail पे रिहा करने के Suprem Court ने आदेश दे दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे Suprem Court ने ये कहा है कि arnab goswami को तत्काल रिहा किया जाए और जो कमिश्नर है उनको ये आदेश दिया कि Suprem Court के आदेश को तत्काल मंजूर देते हुए उनकी अवहेलना न की जाए और तत्काल arnab goswami को रिहा कर दिया जाए और पचास हज़ार रुपये जो जो फीस होती है वो उनसे ली जाएगी। सो गाइज़, ये बड़ा इन्फॉर्मेशन निकल के आया, ये बड़ा फैसला आया Suprem Court की तरफ से। सो गाइज़, यहाँ पे Suprem Court ने जो हाई कोर्ट को, बॉम्बे हाई कोर्ट को फटकार लगाई, उन्होंने ये कहा कि arnab goswami की bail को जो रिजेक्ट करने का उनके पीछे क्या जो मोटिव था, आखिरकार जो बॉम्बे हाई कोर्ट ने 50 पेज का जो आदेश दिया था उसके अंदर क्या अपराध है arnab goswami का, ये क्यों मेंशन नहीं है, आखिरकार अपराध क्या था। और कुल कुल मिला के Suprem Court का ये कहना है कि बॉम्बे हाई कोर्ट का फैसला गलत था arnab goswami को bail न देने का। सो गाइज, यहाँ पे arnab goswami को राहत देते हुए Suprem Court ने ये फैसला दे दिया है कि उन्हें अंतरिम bail पे रिहा कर दिया जाए। उसके अलावा यहाँ पे Suprem Court का ये कहना है कि रायगढ़ पुलिस को तुरंत इस आदेश को जो मानना है और arnab goswami को रिहा करना है और उसके साथ में दो अन्य जो हैं उनको भी रिहा करने के आदेश दे दिए Suprem Court ने। सो गाइस, यहाँ पे Suprem Court ने जब से सुनवाई शुरू की थी सुबह साढ़े दस बजे, तब से ऐसा लग रहा था कि हक में ही फैसला आएगा और ऐसा ही हुआ। arnab goswami को जो है अंतरिम bail भी दे दी गई है। यहाँ पे Suprem Court ने काफ़ी सारी टिप्पणियाँ की जो कि वाकई में यहाँ पे सोचने वाली बात है। यहाँ पे Suprem Court ने ये कहा है कि सरकार किसी भी व्यक्ति को निशाना नहीं बना सकती और आम व्यक्ति के लिए हम बैठे हैं, यानी कि Suprem Court है। और उसके अलावा यहाँ पे Suprem Court ने काफ़ी सारी ऐसी महत्वपूर्ण बातें की, काफ़ी सारे महत्वपूर्ण पॉइंट रखे हैं जो कि वाकई में सोचने वाली बात है। और यहाँ पे जो arnab goswami के वकील और महाराष्ट्र सरकार के द्वारा जो केविएट फाइल की गई थी, उन दोनों के पक्षों को सुना गया। सुनने के बाद में यहाँ पे जस्टिस की जो टीम ने थोड़ा सा समय मांगा और उसके बाद में अपना फैसला सुनाया और ये कहा कि arnab goswami और दो अन्य को तत्काल रिहा करने के Suprem Court आदेश देती है। और ये जो आदेश किस वजह पे लिए गए हैं उसके जो लेटर, लेटर होता है, जो भी कानूनी जो कागजात कार्रवाई होती है वो Suprem Court द्वारा बहुत जल्दी भेज दी जाएगी। सो गाइज, यहाँ पे बहुत ही बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है। और उसके अलावा यहाँ पे काफ़ी सारी जो बातें पॉइंट में आज रखे गए हैं। पूरे दिन ये सुनवाई चली थी करीब साढ़े दस बजे से लेकर सवा चार बजे तक। सो गाइज, arnab goswami के रिहा होने की पूरा भारत देश इंतजार कर रहा था। फाइनली arnab goswami को अंतरिम bail मिल चुकी है और जब से ये फैसला बाहर आया Suprem Court से, तब से लोगों के अंदर खुशी की लहर दौड़ पड़ी है और हर कोई arnab goswami को बधाइयाँ दे रहा है। सो गाइज, रिपब्लिक भारत का अगर स्टूडियो की बात कर लें तो वहाँ पे भी सभी बहुत ज़्यादा खुश है। एक तरह से देखें तो पूरा भारत इस फैसले का इंतजार कर रहा था। फाइनली जो Suprem Court के ऊपर जो सभी लोगों का भरोसा था वो कायम रहा और arnab goswami को bail मिल चुकी है। जी हाँ दोस्तों, सो गाइज, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो की अपडेट भी टाइम से मिलती रहे।